मित्रों, नमस्कार। गुरुदेव श्री हिम्मत सिंह सिन्हा जी द्वारा लिखित साहित्य सागर से जो मोती आज चुन लाए हैं, उसका शीर्षक है Swami Vivekananda का नव्य Vedanta. अपने इस लेख में सिन्हा जी ने कुछ यूँ लिखा है, भारत में जितने भी दार्शनिक संप्रदाय वर्तमान काल में खड़े हुए हैं, वे सब Vedanta का ही कोई ना कोई रूपांतरण है। लोगों की प्राय ये धारणा होती है कि Vedanta कोई ऐसा जटिल अथवा रहस्यपूर्ण विषय है जो साधारण मानवीय बुद्धि से अगम्य है और जिसका हमारे प्रत्यक्ष जीवन से कोई संबंध नहीं। परंतु Swami Vivekananda जी ने Vedanta को नया रूप देते हुए दर्शा दिया है कि ये धारणा नितांत भ्रमपूर्ण है। Vedanta के स्वरूप को स्पष्ट करने वाले गूढ़ सिद्धांतों को सरल एवं सुग्राह्य रूप में हमारे सम्मुख प्रस्तुत करके उन्होंने ये दिखा दिया है कि इनके द्वारा हम अपने आप को किस प्रकार उच्चतम आदर्श के सांचे में ढाल सकते हैं। मानवीय संस्कृति एवं सभ्यता पर Vedanta का कितना गहरा और दूरगामी प्रभाव पड़ता रहा है, इसका विवेचन करते हुए स्वामी जी कहते हैं कि अपने सभी व्यक्तिगत हित तथा समष्टिगत हित दोनों के लिए Vedanta बहुत उपयोगी है। स्वामी जी का मत है कि Vedanta द्वारा प्रतिपादित सत्य सिद्धांत एकांगी नहीं वरन सार्वजनीन है और साथ ही वे शाश्वत स्वरूप के हैं। फलतः वे सभी व्यक्तियों को वे किसी भी जाति, संप्रदाय अथवा राष्ट्र के और किसी भी युग में रहने वाले क्यों ना हो, आदर्श जीवन निर्माण में अपूर्व सहायता प्रदान करते हैं। प्राचीन Vedanta जो शंकराचार्य के भाष्य पर आधारित है, ये कहता है कि ब्रह्म सत्य जगन मिथ्या है। मिथ्या का अर्थ असद नहीं है, जैसा कि कुछ अल्प बुद्धि वाले लोग समझ बैठे हैं। अपितु इसका अर्थ सदासद है, जिसको समझ पाना आम आदमी के लिए कठिन है। शंकर वास्तव में ये कहना चाहते हैं कि ये जगत वैसा नहीं है जैसा दिखाई पड़ता है। व्यवहारिक दृष्टि से ये सत दिखाई पड़ता है और जब तक पारमार्थिक दृष्टि प्राप्त न हो जाए तब तक ये भेद, मूलक नाम और रूप की सत्ता सत्य ही रहती है। सिन्हा जी लिखते हैं कि Swami Vivekananda ने इसकी सरल व्याख्या करके इसको बिल्कुल व्यावहारिक बना दिया, इसलिए उनके Vedanta को नव्य Vedanta या व्यावहारिक Vedanta कहा जाता है। Vedanta दर्शन को जन जन तक, ग्रामीणों की कुटिया कुटिया तक पहुंचाने का श्रेय Swami Vivekananda को जाता है। उनकी मान्यता थी कि जो दर्शन मानव के दैनिक जीवन की समस्याओं का समाधान नहीं करता और उनकी साधारण उलझनों को भी सुलझा नहीं सकता, वो धर्म और दर्शन आज के युग के लिए किसी काम का नहीं है। उनके अनुसार आज Vedanta दर्शन के सिद्धांतों को व्यवहार में उतार लेने की उत्कट आवश्यकता है। यदि उसे कार्यरूप में परिणत नहीं किया जा सकता हो तो उसका बुद्धि विलास के अलावा कोई मूल्य नहीं है। ये सिद्धांत केवल जंगलों और गिरे कंदराओं में बंधे नहीं रहेंगे, अपितु दरिद्रों की कुटी में ये काम में लाए जाएँगे।
उनका आग्रह था कि प्रत्येक व्यक्ति को अपने कर्तव्यों का निश्चल भाव से पालन करना चाहिए, वही उसके हित में होता है। छोटे से छोटा कर्म यदि निश्चल भाव से किया जाए तो उसके भी आश्चर्यजनक फल मिलते हैं। Vedanta में निहित नीति शास्त्र का आधार आत्म तत्व है। आत्मा के द्वारा ही सभी वस्तुओं का ज्ञान होता है। कोई भी ज्ञान प्राप्त करने के पहले मैं का ज्ञान होना आवश्यक है। Vedanta के आदर्श को दैनिक जीवन में, घरेलू जीवन में तथा सभी अवस्थाओं में आचरण में परिणत किया जा सकता है। Vedanta कर्मठता और कर्तव्य परायणता को छोड़ने का उपदेश कभी नहीं करता। जो संन्यास लेकर संसार की समस्याओं से भयभीत होकर व्यक्तिगत मोक्ष की साधना के लिए पहाड़ों और जंगलों में भाग जाते हैं, वे तो पलायनवादी, भयभीत मनोवृत्ति वाले तथा मानसिक दौर्बल्य से पीड़ित हैं। संन्यास का सच्चा रूप तो ये है कि संसार के समस्त भोगों को त्याग कर झुग्गी झोपड़ियों में घुस जाओ। जो पीड़ित है उनकी पीड़ा का हरण करो, जब तक उनकी वेदनाएँ दूर नहीं हो जाती उनकी सेवा करो। ये त्याग और सेवा ही सच्चा आध्यात्मवाद है। ऐसे संन्यास का उद्देश्य कर्म करते हुए अकर्म की स्थिति को प्राप्त करना है। सिन्हा जी आगे लिखते हैं, Swami Vivekananda के अनुसार Vedanta से इतर धर्मों तथा अभिमतों में विरोध नहीं है। उनका कहना है कि हमें विचारों का वैविध्य स्वीकार करना चाहिए। प्रत्येक व्यक्ति को एक ही विचारधारा के अंतर्गत लाने का प्रयास नहीं करना चाहिए। जिस प्रकार नदियां टेढ़े मेढ़े अनेक रास्तों से बहकर सागर में जा गिरती हैं, उसी प्रकार विविध संप्रदाय और धर्म अंत में जाकर अनंत में विलीन हो जाते हैं। उनका मानना है कि संसार के सभी धर्म मूलतः अभिन्न हैं। Swami Vivekananda कहते हैं, Vedanta उन सिद्धांतों का प्रतिपादन करता है जो संसार के सभी धर्मों में पाए जाते हैं। जो धर्म उस असीम सत्ता को किसी एक पुस्तक या एक व्यक्ति तक सीमित कर देते हैं, वे धर्म नहीं, केवल पंथ, अर्थात मात्र एक रास्ता है। धर्म अनंत का परिसीमन नहीं करता। Swami Vivekananda सांप्रदायिकता, रूढ़िवादिता तथा बाह्य आडंबरों को त्यागने के पक्षधर थे। वे कहते थे कि ये इतना महत्वपूर्ण नहीं कि आप क्या पढ़ते हैं अथवा किस मत में विश्वास रखते हैं। वास्तव में महत्वपूर्ण ये है कि आप उसे अनुभव तथा व्यवहार में कितना लाते हैं। उनका मानना है कि बाह्याचारों के अनुष्ठान से अथवा कुछ शब्द मंत्रों के उच्चारण मात्र से मुक्ति नहीं मिल सकती। धर्म का मूलभूत तत्व आत्म साक्षात्कार है। Vedanta का मूल मंत्र है ये अनुभूत कि मैं ब्रह्म हूं, अहम ब्रह्मस्मि और तू भी वही है, तत्त्वम अस।
ये मैं और तू का भेद जब मिट जाता है, अमीर गरीब, ब्राह्मण दलित सब में अभेद दिखाई देता है। और फिर व्यवहार में ये भेद दृष्टि समाप्त हो जाती है तो सच्ची आत्मानुभूति प्राप्त हो जाती है। अन्यथा वेदांत एक खोखला नारा बनकर रह जाता है। प्रत्येक मानव की वेदना मेरी ही वेदना है। ये विवेकानंद का वेदांत है। वे कहते हैं कि उनका उद्देश्य अद्वैतवाद, द्वैतवाद अथवा अन्य किसी वाद का प्रचार प्रसार करना नहीं है, अपितु आत्म तत्व की शुद्धि और पूर्णता का सही अर्थ बतलाना है। वेदांत की अनुभूति जगत की नानाविध वस्तुओं से पिरोई ईश्वरीय शक्ति के साथ तादात्म्य को अभीष्ट बताती है। पारमार्थिक ज्ञान प्राप्ति के बाद भी दृश्य जगत का पूर्णतः अवसान जीवन मुक्त की दृष्टि में नहीं हो जाता है। उसे प्रकृति में ईश्वरीय चिन्मयता का आलोक देखना है। समस्त प्राणियों के आत्मभूत ईश्वर की सतत अनुभूति ही वेदांत का चरम प्रयोजन है। Swami Vivekananda ने साधनों के संबंध में समन्वय का मार्ग अपनाया है। अद्वैत Vedanta निवृत्ति को प्रधान मानता है, किंतु विवेकानंद ने योगानुकूल प्रवृत्ति मार्ग को स्वीकार किया है। उनका आग्रह है, संसार में रहो, किंतु उसमें सीमित तथा संकुचित दृष्टि में मत रहो। अपनी मुक्ति के साथ साथ जगत कल्याण के लिए कर्म करते रहना संन्यासी का वास्तविक लक्ष्य है। इस प्रकार अद्वैतवादी होते हुए भी निष्काम कर्मयोग, भक्ति योग और राजयोग को भी उन्होंने ज्ञान योग के समकक्ष घोषित कर भारतीय दर्शन के इतिहास में एक नूतन अध्याय का सूत्रपात किया। प्रत्येक मनुष्य को अपना ब्रह्मत्व प्राप्त करना है। इस प्रकार का दृढ़ बोध ही वेदांत का चरम लक्ष्य है। वेदांती वही है जो सभी प्रकार की संकीर्णता का विरोधी हो। तो ये थे डॉक्टर हिम्मत सिंह सिन्हा जी के विचार। विषय था Swami Vivekananda का नव्य Vedanta. गुरु जी द्वारा लिखित साहित्य के ये मोती आप सब तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। हमारी इस कोशिश के लिए जो प्यार और सुझाव आप हम तक पहुंचा रहे हैं, उसके लिए आप सभी का हृदय से आभार। ये क्रम बस यूं ही चलता रहे। इसी सद्भावना के साथ नमस्कार।